जमीन बेचना चाहते हैं, अगर हम उनको जमीन बेच देते, तो यह लोग नहीं तोड़ते, हम जमीन नहीं बेचे उनको, हम रहे दूसरा को बठाए हैं, तो वो लोग मेरे साथ में मिलकर, तो हम दूसरा को क्यों जमीन बेचेंगे, तो नहीं बेचे हम दूसरा को, तो इसलि जारखन में भूमाफ्याओं का कबजा इंद्रों पाहनों की भूमी पर देखने को मिल रहा है भूमाफ्याओं का मन इतना बढ़ गया है कि जमीन के असली हगदार को बेदखल कर खुद माला माल होना चाहा रहे हैं ऐसा ही एक मामला आज अर्गोडा थाना छेत्र का पुल्ट रख रही थी वहीं दूसरी और दूसरा पक्ष ठाना में अपना पक्ष रखने में असफल बताया जा रहा था ठाना में आज दिन भर जमीन को लेकर हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा बताया जाता है कि अर्गोडा थाना पुलिस के लगतार बुलाने पर भी दूसरा पक नेहा हेमरम और उनका समस्त परिवार काफी चिंतित है वहां इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं उनके परिजन लगतार मीडिया के माध्यम से सवाल पूछ रहे हैं कि क्या अब अपने ही जमीन पर रहने के लिए भूम आफियाओं से सर्टिफिकेट लेना होगा क्या सरकार और प्रशाशन हमारी गुहार नहीं सुनेगी देखना दिल्चस्प होगा कि क्या प्रशाशन जमीन की असली मालिक को उनका हग दिलाती है या फिर उन्हें दर दर की ठोकर खाना पड़ेगा आई ये जानते हैं कि जमीन के असली मालिक बताने वाले पक्च का क्या कहना है क्या कुछ मामला है मैडम हालो पहान जी कि मैं बेटी बोल रही हूं और हमारा जमीन है हिंपुडी वाला उधनादी साइड में इसका खाता नंबर 113 लोट 217 और उसका जमीन है 116 में जो जमीन हमारी है और हम उसमें रईयत बठाए है और जो लोग को रईयत बठाए है वो ल उनका एक फाय है जो दिनको रईयत दिये है नोवेल मिंज लगका तो उनका बेटा रोसन है रोसन मतलब रोसन है उनका बेटा राहूल मिंज वो आय और उनको बोलते थे हमेसा कि मतलब अकना परिवार को की जिनको हम जमीन देने बोल रहे है बेचने उनको बेचो जमीन तो हमारी मतलब जमीन पूरा जितना बॉंडरी वाल था वो पूरा तूट गिया और उसका मुझे चाहिए इसके लिए आप लोग मदद कुजिए तो जब जमीन का मालिकाना हग आपके पास है तो वो किस हग से आपके जमीन पे लगाता चड़ाई करें और बॉंडरी वाल तोड़ रहे हैं प्राशासन से क्या गुछार है प्रसासन से गुछार है कि मेरी मतलब जो भी बॉंडरी वाल तोड़ा गया है उसको मतलब जाकर बनवात दे जितना भी है जमीन उसको मेरा हैंड में दिलवात दे हम अपना कारे खुद कर लेंगे और मतलब जो भी मेरा हानी हुआ है हम लोग गरीब आद में हम लोग को मुँआ आजा दिलवात इच्छे बास जब बॉंडरी वाल वहां पर हो रहा था तो उस टाइम में कोई अब्यक्शन नहीं हुआ और सारा मेडम अभी आरगोडा थाना चेत में मौझुद है तो अपनी क्या व्यूदान दिया है आवेदन में यहीं लिखा हुआ है कि जो भी हमारी तॉभड की गई है गाली गोज किये हैं हम लोग को परिशान किये हैं, तो उसका बारे में मतलब हम लोग को मुआजा दिलाना चाहिए, और मतलब जो बॉंडरी वाल जो तूटा है, उसको बनवाने की किरपा करया ही सब लिखा हुआ. और किसमें तो रहा है? विफट्स पाठी, राभूल मिंच, अब विनाटी गाउन का सहीयोगी, और भी आनी लोग थे उनके साथ में बहुत साथ, उनमें लेडिस भी थी, जेन्स भी थे, ये चार भाई हैं, नहीं, पाहन से लिया गया था जकरिया मिंच को, और उनके चार बेटे हैं, नोवेल मिंच और उनिल मिंच, ओनेगस मिंच और रोशर मिंच, तो हम लोग तीन भाई जो हैं, वो लोग पाहन के साथ मिलके, अपना बाउनरी किये थे, जिसकों की लोग तोड़ दिये हैं 25 तारी को, और उसके बाद घर पे भी आके, वो लोग थोड़ा तोड़ खोड़ किये, हम लोग को काफी छती भी हुआ है वहां बॉबरी वाल भी तोड़ा गया है तो इसके लिए हम लोग यहां पर आवेदन दिये हैं कि हम लोग का यह कारवाही किया जाए कुछ और मुआवजा मिले हम लोगो और वहां पर जो लोग धामिक जंडा गाड़े हैं उसको हटाया जाए कितने समय से आपको परेशान किया जा रहा है ऐसे तो जनवरी से जनवरी से परेशान किया जा रहा है कुछ कुछ बीच में हुल लूग करता ही था और अभी 25 तारी को इस तरह से वह AH अठी जब आप अपना बैशिशे बता दीजैगा पूरब, मेरा नाम रेचल मेंज काहने का मतलब है कि कौन के अंधर में तरना एक ही होता है अख़ड़ु जो है एक ही होता है करम अख़ड़ रिवाद यही है कि जो राहू नीज है उनका परिवार को दिया गया था यहाँ पर रहने के बिनाइतिगा जो आपने आपको पहान बतावते हैं, वो मिलकर दोनों लोग बेचना चाह रहे थे जमीन को, हम लोग नहीं देचना दिये, तो फिर उसके बाद बेचना चाह रहे थे, आपकी बोले कि हम लोग को पैसा दीजिए, जब पैसा ओलोग दिमांड किये, कि 10 लाग चाहिए हम लोग को, तो हम लोग बोले हम लोग क्यों देंगे मेरा जमीन, जाम राईयाद वैठा है, तुमको तुम रहो अद जितना चाहें, मेरा जमीन है हम उसमें घार बनाए pressured हो करने भी करें जाने घार गे त्टीश तारी को, पथीज 25 extra तोड़ने चाहरे थे बड़ा सा गेट है उसको अवसावल से तोड़ रहे थे उसमें भी नहीं तोड़ रहा था तोड़ दिये दिवार को तोड़ दिए थी छोटा दर्वाजा क्या है तोड़ दें कितने लोग थे कम से 50 से 60 लोग थे धंकी दिया गया कि बाहर निकलो नहीं तो फिर तुम लोग समाज जाएगी देख रही है ना वोलके अजार सकते ही फिर उसके बाद आज है भी प्लोट पर आए हैं हम लोग तो वहां पर भी वो लोग बोल रहे हैं कि यह समाजिक जमीन है जब कि यह मेरी अपनी जमीन है और यह लोग कभजा करने के लिए दलाल लोग मिलकर हम लोग को गरीब लोग को दबा रहे हैं और हम लोग का जमीन लूटना चाहा है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन ब